वो कहते हैं ना, भूत सिर पे चढ़ गया। तो ये कोई परेत आत्मा नहीं होती, ये आपका पास्ट होता है जो आपके सिर पे चढ़ जाता है और आपको जीने नहीं देता। दोस्तों, आज के बाद आप अपने आप से नफरत नहीं करोगे, इन बातों का ध्यान रखना सबसे पहली बात है। अपने आप से एक्सपेक्टेशंस कम कर लो, अपनी लाइफ से एक्सपेक्टेशंस कम कर लो। आपकी लाइफ परफेक्ट ना थी ना कभी हो सकती, आपको सब कुछ नहीं मिलेगा, कुछ चीज़ें खोएंगी भी। लिमिटेड एक्सपेक्टेशंस रखो, अपने कर्मों पे ध्यान दो। कोई चीज़ चाहिए सिर्फ उसके लिए मेहनत करो, रिजल्ट्स को भगवान के ऊपर, समय के ऊपर, किस्मत के ऊपर छोड़ दो और आगे चलते चलो। कुछ मिल रहा है तो अच्छा है, बहुत अच्छा है, कुछ नहीं मिल रहा तो कोई बात नहीं, आगे बढ़ते चलो। इसे लाइफ को जीने का एक ढंग बना लो। दोस्तों, आप एक चीज़ में फेल हो गए, कुछ बहुत बुरा हो गया, फेलियर आ गया, कुछ बहुत बड़ा नुकसान हो गया, या तो आप उसको नेगेटिवली लेके अपने दिमाग पे असर डाल सकते हो, प्रोक्रेस्टिनेट कर सकते हो, फंस सकते हो, या उसको पॉजिटिवली लेके उससे बहुत कुछ सीख सकते हो, इंप्रूव कर सकते हो, आने वाले पूरे जीवन के लिए सीख ले सकते हो, मजबूत बन सकते हो, मैच्योर बन सकते हो। Every failure is an opportunity to learn a lot, to gain wisdom, to gain knowledge. जब भी कोई फेलियर आता है, आपका सिर्फ फोकस होना चाहिए मैं क्या-क्या चीज़ सीख सकता हूं, आगे के लिए क्या-क्या चीज़ ध्यान रख सकता हूं। इस सोच के साथ चलो। दोस्तों, आपके जो लुक्स हैं, नेचुरल ट्रेट्स हैं, वो आपको डिफाइन करते हैं, आपको यूनिक बनाते हैं। आप जो हो वो आपको बनाते हैं। आपको अपने आप की, अपने ट्रेट्स की, अपने फ्लॉज की, इंपरफेक्शंस की रिस्पेक्ट करनी चाहिए, वरना आप में और दूसरे इंसान में क्या फ़र्क रह जाएगा। दस इंसान खड़े होंगे, क्या फ़र्क होगा? हर इंसान में अच्छाई बुराई होती है, हर इंसान इंपरफेक्ट होता है, आप भी इंपरफेक्ट हो, इस बात की रिस्पेक्ट करो। आपके लुक्स जैसे भी हैं वो आपकी पर्सनैलिटी है, आपकी आइडेंटिटी है। आपकी जो भी हाइट है, जैसा भी स्किन का रंग है, वो तो आपके माँ बाप के जीन्स की देन है, आपकी लाइफ की देन है, वो आपको यूनिक बना रहे हैं। और वो किसी का नुकसान नहीं कर रहे, किसी को हक नहीं है उनको जज करने का, और जो मजाक उड़ा रहा है वो इंसान घटिया है, वो गलत है। तो खुद की जरूर रिस्पेक्ट करो दोस्तों। दोस्तों, अपने आप को ना दूसरों की आंखों से, दूसरों के नजरिए से देखना बंद कर दो। जो दूसरे आपके बारे में सोच रहे हैं वो आप नहीं हो। दूसरे तो हमेशा गलत ही सोचेंगे, एक्सपेक्टेशंस हाई रखेंगे, आपकी छोटी से छोटी गलती को पिक करेंगे, उनका तो काम ही यही है। अपने आप को अपनी दृष्टि से देखो, अपने आप को खुद समझो, इंट्रोस्पेक्ट करो, आत्मज्ञान लो, अपने आप से बात करो, अपने आप को जानो, अपने आप की रिस्पेक्ट करो।
दूसरे आपको क्रिटिसाइज कर रहे हैं, आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को इंट्रोस्पेक्ट कर सकते हो, सोच सकते हो कि क्या मैं गलत हूँ, खासकर जब ज़्यादा लोग कर रहे हैं। और अगर आपके अंदर से जवाब आता है कि आप गलत नहीं हो, लोग गलत हैं, चाहे वो सौ लोग हों, तो वो भाड़ में जाएँ, अपने आप की रिस्पेक्ट करो, उनके नजरिए से खुद को मत देखो। दोस्तों, अपने पास्ट को, अपने भूत को एक्सेप्ट करना बहुत जरूरी है। वो जो भी हुआ वो मर चुका है, खत्म हो चुका है। उसकी डेड बॉडी को आप कब्र से या राख में से वापस तो नहीं निकाल सकते, जिंदा तो नहीं कर सकते, वो पल बीत चुका है। आपने कोई गलती की, कुछ बहुत गलत हो गया, एम्बेरसमेंट हो गई, जो भी हो गया, उस चीज से अब आपने उभरना है, सीखना है, आगे बढ़ना है। फ्यूचर पे ध्यान दो, अपने आज के जीवन पे और आने वाले जीवन पे ध्यान दो। वो भी एक अलग जीवन है, जो बीत गया वो एक अलग जीवन था, जो आना है वो एक नया जीवन है, जो बीत रहा है वो एक नया जीवन है। पास्ट में कुछ गलत हो गया तो अपने आज को क्यों खराब करते हो, कल को क्यों खराब करते हो? उसको तो कम से कम अच्छा बना लो। वो कहते हैं ना, भूत सिर पे चढ़ गया, तो ये कोई प्रेत आत्मा नहीं होती, ये आपका पास्ट होता है जो आपके सिर पे चढ़ जाता है और आपको जीने नहीं देता। और भूत को सिर पे चढ़ाता कौन है? वो हो आप। और दोस्तों, एंड में सबसे जरूरी बात कहूंगा, अपने ऊपर फोकस रखो, अपनी लाइफ के ऊपर फोकस रखो। आपकी लाइफ स्पेशल है, भगवान का दिया हुआ तोहफा है, इसका ख्याल रखना, इसको सही करना, खुश रहना आपकी जिम्मेदारी है। आप खुश नहीं रह पा रहे हो, अपनी लाइफ से नफरत कर रहे हो, तो आप गलत हो, दुनिया गलत नहीं है। हर इंसान अलग है, हर इंसान की अपने प्रति जिम्मेदारी होती है। लोग तो कुछ ना कुछ कहेंगे ही, बोलेंगे ही। अगर आप खुद के प्रति जिम्मेदारी को नहीं निभा पा रहे तो आप गलत हो। आपको खुद को सही रखना है, खुश रखना है, अपने आप को प्यार करना है, आप जैसे भी हो। और अगर आप अपने आप को प्यार नहीं करोगे तो कोई भी नहीं करेगा, सब आपका इस्तेमाल करेंगे, आपसे नफरत करेंगे। जितना खुद से प्यार करोगे, अपने आप को एक्सेप्ट करोगे, अपने आप को खुश रखोगे, अपने गोल्स के लिए मेहनत करोगे, दिनचर्या को अच्छे से जियोगे, लाइफ की रिस्पेक्ट करोगे, मेमोरीज का आदर करोगे, लोगों को प्यार दोगे, उतना ही आप खुश रहोगे, लोग भी आपकी रिस्पेक्ट करेंगे, आपको जज नहीं करेंगे। तो खुद पे ध्यान देना बहुत ज़रूरी है, खुद से प्यार करना बहुत ज़रूरी है। नहीं कर पा रहे तो आपको करना है, कोई और आपसे प्यार करे ना करे। बस इतना ही कहना दोस्तों, thank you.